इश्वर कौन है यहां पर जब हम ओम की साधना करते हैं तब इश्वर सहसराक्ष होता है जह सराक्ष कौन हजारों अनंत तांखों वाला जो जिससे आपका कुछ नहीं चुपआ है जो आपके मन के बीटर का बाहर का इसमय आप जो बैठे हो आपको देख रहा है आपको अब में उससे चुपकर वी कुछ सोच रहे हैं वो भी पता है तो पूरी तरह से जिसके साथ आप transparent हो और वो देखकर क्या कर रहा है वो मौनिटर भी कर रहा है वो आपको गाइड भी कर रहा कि प्रेना कैसे दे रहा है जैसे ही आपका मन किसी उत्तम विचार को सोचने लगता है उत्तम संक्र्व करें मैं यह था काले करूं तो आपके अंदर आप देखो कि सूख्ष मुरूप से एक आनंद की भावना एक उच्सा की भावना एक शांती की भावना एक जागरी तो थी हाँ, कितना था आप अब मन में विचार करें कि हाँ, मैं किसी छोटे प्यारे से बच्चे को लाड़ करूंगा या उसकी सिच्छा के लिए कुछ करूंगा मैं गो माता कोई पीडित है, उसकी सेवा के लिए कोई कारे करूंगा उसको रोटी खिला हूंगा, मैं किसी कर्ष्ट में किसी जीव को रोटी खिला दूँगा किसी रुगने जिसके पास मैं धन नहीं है, उसको उसके उपचार के लिए मैं सहयोग कर दूँगा यदि मैं डॉक्टर हूँ तो मैं तिसी को कल्याड करूँगा तक उसका जीवन सुलज जाए तो ऐसे कोई भी कल्याड की भाव न करें अपने घर में तिसी के लिए अपने मन में या मैं पूरे संसार में सनातन धर्म को सह जुरूब से फलाने कारे कारे करूँगा, मैं उत्तम की उससे आगी भावना आएगी और यहीं यह दिया आप कोई भी पापकर्म करते हो बुरा सोचते हो चलो मैं इसका यह कर दूंगो कर दूंगो देखोंगे थोड़ा सा टेंशन आगया भय लगे-गारे को चुपके करना पड़ेगा शंका होगे डाउट होगा लग जाएग कि और कुषी को पता ना चल जाए तो ये एक बैरोमिटर रखिए आप ये यह आपसे इश्वर बात कर रहा है यह इसी प्रकार से बात करता हैं तो ये आपका अपरोज ठीक नहीं है हम जब कएग्जाम देते थेती तो अभी तो पता नही फRIल प्रशना था था क DAY उन्सार तो हो सकता है कि आपका करना जो आप चाहते वो ठीक है उपाय आपको और अच्छा करना पड़ेगा तो यह आपातकाले मर्यदास की बोलकर आप गलब पत्पे ना चले वह आपातकाल बहुत रेर होते हैं तो यह भैशनका लग जाना हो आरंद उत्सा शांती की भावना मन में होई है सोचते हुए इस्वर को वह सैसराक्षी इस्वर आपको देख रहा कारić आपको मॉनिटर भी कर रहा है जो भी मैं खेल कुद करूंगा उसी में बैठ कर चाहें, क्रिड़कम से, खेलोने से खेलूँगा, अलग लूँगा, इत्रा हूँगा. तो वैसे मा के गोद में, हम इश्वर के गोद में बैठे हैं, सहसराक्ष करती हैं कि इश्वर नहीं अपने गोद में रखरका है, उस इश्वर के विजाट इश्वर के मन में बैठके, करूना, यह करूना के लिए है, और जिस भावगी आपको लगता है कि इसमें नियूंता ह उसम्मया पादी को पर विचिवी सुर्कों कर सकते हो.